एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं टाटोली चोख हो गया ऐसे ऐसे कुछ चोख है जहां पर पुलिस कर्मियों पतधिकर्यों काफी कठिनाई है बरसात का दिन है धूप है बरिसात में ऐसा हो जाता है कि सारा वर्दी भीगता हुआ रहता है फिर भी ड्यूटी तो करना है हम लोग इसी के लिए भाल हुए हैं सर को सर आप आए हैं कम से कम जहां जहां बूत नहीं है उसको बनवा दिया जाए उनके द्वारा अस्वासन दिया गया था कि बिल्कुल इस पर काम करेंगे और उसको बनवाने का भरुसा दिया है यह वही ट्रैफिक पुलिस है जो हर मौसम में हर हाल में धूप में धूल में और दुआ चेलते हैं करी मशक्कत के बार ट्रैफिक पुलिस के जवान आपको सुरक्षिर तकते वे आपको घर तक पहुंचाने के लिए दिन रात प्रयासनत रहते हैं ऐसे में जब इनके आराम की बात होती है तो यहां ट्रैफिक पुलिस जवानों को धोखा मिलता है क्यो पुलिस के स्मार्ट तस्वीर को चत्ता भी देख सके बरसात के मौसम और गर्मी में भी और जाड़ा में भी उनके रहने का रोड के किनारे कोई समुचित ब्योस्था नहीं है और जो नगरपाल का या कुछ अपने अस्तर पे बनाये गया है वह भी समुचित नहीं है और व वहाँ बना दिया जा चुकि हर पोश्ट पे मिनमम आठ से दस पुलिस कर्मी काम करते है राज़ानी की पुलिस को अगर स्मार्ट करना है तो स्मार्ट पुलिस देखना भी चाहिए इसने टेंट बे चल रहे ट्रैफिक पोश्ट को बदलने की ज़रत है क्योंकि उसरे राज